आज मैं आपके लिए लेकर आए हूँ एकदम परफेक्ट दानेदार मोहन थाल की रेसिपी जोसे आप जनमाश्मी पर भी बना सकते हैं इसके अलावा आप इसे किसी भी त्योहार पर भी बना सकते हैं हलो एवरिवान कैसे हैं आप सब मेरा नाम है पायल और मेरे चानल में आप सब ही का बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए फिर जल्दी से मोहन थाल बना लेते हैं इसके लिए सबसे पहले यहां हमने परात ले ली है और इसमें हम डाल रहे हैं बेसन बेसन हमने 500 ग्राम लिया ह है और 500 ग्राम के हिसाब से ही मैं आपको बाखी के सारे मेजरमेंट बताऊंगी बीच में इस तरीके से हम लोग जगा बना लेंगे और इसमें डालेंगे 10 चमच दूद दूद नॉर्मल टेंपरेचर पर रहेगा ना जयादा गरम ना जयादा ठंदा और 10 चमच ही हम इसमें घी भी डालेंगे चमच याने खाने वाला चमच जिससे हम चावल वगएरा खाते हैं वह वाला चमच अब इन सारी चीजों को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे जो ये बेसन है इस पे पूरा घी दूद जो भी हमने इसमें डाला है वो अच्छे से लग जाना चाहिए इसे मौइन लगाना कहते हैं ये स्टेप बहुत ज्यादा ज़रूरी है इसलिए पूरे बेसन पर अच्छे से रगड़ रगड़ कर घी और दूद को इस तरीके से लगा लीजे जैसे ही ये हो जाएगा हम यहाँ पर एक बोल ले लेंगे या आप एक प्लेट भी ले सकते है उसके उपर एक चलनी रख लीजे और ये जो मिक्स्चर है घी दूद और बेसन वाला इसे हम अच्छे से चान लेंगे बड़िया तरीके से चानिए थोड़ा सा ये महनत वाला काम है इसमें थोड़ा सा समय लगता है लेकिन जो बाद में आपको रिजल्ट मिलेगा वो चानने के बाद में ये देखिए बड़िया सा चंकर तयार हो गया है अब हम इसे क्या करेंगे साइड में रख देंगे हमारा अगला स्टेप है बेसन को भूनना उसके लिए हमने यहां पर कढाई ले ली है इसमें हम 400 ग्राम घी डालेंगे फ्लेम जो है वो एकदम लो पर घी को गरम होने देंगे घी को मेल्ट होने देंगे घी जैसे ही मेल्ट हो जाएगा जो बेसन हमने चान कर रखा था वो हम इसमें डाल देंगे अब हम बेसन और घी को अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे शुरुरुआत में आपको ऐसा लगेगा जैसे जो बेसन है वो सारा घी पी गया है थोड़ा सा वो एब्जॉब कर लेता है घी को तो आपको स्टार्टिंग में ऐसा लग सकता है कि थोड़ा सा सूखा-सूखा है बट धीरे-धीरे करके यह जो टेक्श्चर है वो चेंज होता जाएगा अब हमारा काम सिर्फ यह है कि लो फ्लेम पर हमें इसे लाते रहिए यह देखिए दाने अभी से ही आपको नजर आ रहे होंगे कि क्या बढ़िया दाने जो है वो इसमें आ गए हैं लगबग 10 मिनिट लगातार चलाने के बाद में आपको कुछ ऐसा टेक्शर मिलेगा बेसन का जो की बहुती लाइट होगा और बहुती एरी टेक् पंदरा मिनिट के बाद चेंज होता आपको नजर आएगा लेकिन अभी हमें इसे और सेखना है इसका कलर और चेंज करना है तो यह देखिए अब आपको दिख रहा होगा कि हमें एकदम परफेक्ट जो ब्राउन कलर है वो मिल गया है और घी भी आप उपर देख सकते हैं कि कैसे एकदम उपर पूरा घी जो है वो आ चुका है इस टाइम पर हम गैस को बंद कर देंगे और एक बार अच्छे से चलाने के बाद में हम इसमें मावा डाल देंगे 200 ग्राम मावा जिसे हम खोया भी कहते हैं वो हम इसमें डालेंगे और मिक्स करेंगे गैस अब बंद है गैस अब हमें ओन नहीं करना है बंद गैस पर ही मावे को अच्छे से मिक्स कीजे ज्यादा देर चलाने की जरूरत नहीं है पांच मिनट तक बस सिर्फ इसे मिक्स कीजे जैसे ही ये मिक्स हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे इलाइची पाउडर ये ऑप्शनल है अगर चाशनी चाशनी बनाने के लिए मैंने यहां पर ली है 400 ग्राम शकर आप इसमें 300 से 400 ग्राम शकर ले सकते हैं और एक कप पानी यानि जितनी आप चीनी लेंगे उसका आधा आधा आपको पानी लेना है फ्लेम हाई पर रहेगा थोड़ा सा केसर मैंने इसमें डाल दिया है हम अच्छे से मिक्स करेंगे और उबलने देंगे लगभग 5-7 मिनट आपको इसमें एक तार की चाशनी बनानी है जिसमें 5-7 मिनट लग जाएंगे तो एक बार मैं चेक कर लेती हूँ यहां पर 7 मिनट हो चुके हैं और मैं देख लेती हूँ एक बार एक तार की चाशनी ब इस टाइम पर गैस को बंद करेंगे और जो चाशनी है वो हम डाल देंगे हमारे बेसन में तो गैस बंद है हमें गैस ओन नहीं करना है बंद गैस में ही हमें आधी चाशनी डाली है मिक्स करनी है मिक्स करने के बाद दुबारा हम बाकी की जो बची हुई चाशनी है वो डाल द और फिर दुबारा से हम इसे भी कर देंगे एक साथ पूरी चाशनी नहीं डालनी है सिर्फ आधी-भी करके ही डालनी है और mix करते जाना है और याद रखिएगा यह हमें बंद गैस में ही करना है गैस को आन नहीं करना है इसे जैसे ही हम लगातार इसी तरीके से चलाते पूरी जो चाशनी है वो हमारे मिक्षर में सेट हो जाएगी उसके बाद कोई भी प्लेट ले लीजे या कोई भी मिठाई की ट्रे ले लीजे और उसमें इस मिक्षर को डाल दीजे बढ़िया से अपने आप ही स्प्रेड हो जाएगा ना हो तो चम्मत से इसे अच्छे से स्प ही छोड़ दीजे सेट होने दीजे तीन से चार घंटे के बाद ये बढ़िया से सेट होकर तयार हो जाती है उसके बाद आप इसे अपने पसंद के शेप में काट सकते हैं मैं से स्क्वेर काट रही हूँ आप इसे जैसे मर्जी वैसे काट सकते हैं ये बहुत ही परफेक्ट recipe मैंने आपको बताई है मोहन थाल की आप इसे जरूर से try कीजेगा आपको बहुत बहुत पसंद आने वाली है मैं आपको एक पीस दिखा भी देती हूँ ये देखे थोड़ा पास से भी दिखा देती हूँ कि ये कितना बढ़िया और दानेदार बना है बहुत ही बढ़िया टेक्शर है एकदम मार्किट स्टाइल जैसे हम मार्किट से खरीद के खाते हैं बिलकुल वैसा ही ये बनकर तयार हुआ है तो आप इसे जरूर से try कीजेगा वीडियो पसंद आया हो तो like कीजेगा शेयर कीजेगा मेरे चानल को subscribe जरूर कीजेगा और उसके बाद जो bell icon आएगा उसे भी जरूर से प्रेस कीजेगा जल्दी मिलेंगे हम अगली recipe के साथ में तब तक के लिए बाबाई